brijbhushan शरण सिंह को लेकर लगातार चर्चाएं की जा रही हैं। ये कहा जा रहा है कि ब्रजभूषण शरण सिंह अहंकारी हैं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चहेते हैं। ये कहा जा रहा है कि ब्रजभूषण शरण सिंह पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आशीर्वाद है, लेकिन ये आशीर्वाद कब तक रहेगा? क्या जाट वर्सेस राजपूत का वोट बैंक बचाने का प्रयास किया जा रहा है या फिर ब्रजभूषण शरण सिंह को बहुत ज्यादा अहंकार है? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका next9political byte में। दर्शकों, सुप्रिया श्रीनेत ने यहां पर तमाम सवाल खड़े कर दिए। ये कह दिया कि यहां पर रेसलर्स के साथ अन्याय किया, देश की बेटियों के साथ पक्षपात किया। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर यह भी सवाल किया जा रहा है कि आपने झूठा नारा क्यों दिया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लेकिन इस बीच सुप्रिया श्रीनेत क्या कुछ कहती है ब्रजभूषण शरण सिंह को लेकर, आप खुद ही सुनिए।
आज आप लोगों ने भी पढ़ा होगा, बड़ा खुलासा हुआ और दिल्ली पुलिस ने अपनी चार्जशीट में छह खिलाड़ियों और नौ अन्य लोगों की गवाही और साक्ष्यों के आधार पर चार्जशीट में भाजपा सांसद और कुश्ती संघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण सिंह पर यौन उत्पीड़न का, स्टॉकिंग मतलब पीछा करने का, इंटिमिडेशन मतलब धमकाने और डराने का गंभीर आरोप तो लगाया ही है, साथ ही मुकदमा चलाने और दंडित करने की आवश्यक कार्रवाई कराने का कोर्ट से आह्वान किया है। आपकी जानकारी के लिए यहां पर बताना जरूरी है कि ब्रजभूषण सिंह भाजपा सांसद पर धारा 506 आपराधिक धमकी, तीन सौ चौवन महिला की लज्जा और शीलता को भंग करना, तीन सौ चौवन ए यौन उत्पीड़न, तीन सौ चौवन डी पीछा करना जैसी धाराएं लगाई गई हैं। पुलिस ने अपनी चार्जशीट में ब्रजभूषण सिंह को कोर्ट बुलाकर ट्रायल शुरू करने और विटनेसेस जो इसमें मेंशन्ड हैं उनको बुलाकर मुकदमा शुरू करने की पैरवी की है। इस चार्जशीट के अनुसार एक सौ आठ लोगों से बात की पुलिस ने, जिसमें से पंद्रह लोग, जिसमें रेसलर्स हैं, रेफरी हैं, कोचेस हैं, ने गवाही दी और उसमें यौन उत्पीड़न, डराने धमकाने जैसे संगीन आरोप लगाए। लेकिन विडंबना सबसे बड़ी यह है कि दिल्ली पुलिस की चार्जशीट उन्हीं लोगों के बयानों, उन्हीं लोगों की गवाही पे आधारित है जिन्होंने एग्जैक्टली ये सेम आरोप, एग्जैक्टली ये सेम गवाही सरकार द्वारा गठित ओवरसाइट कमेटी के सामने भी लगाई थी। आपकी याद ताजा करने के लिए बता दूं कि जनवरी दो हज़ार तेईस में सरकार ने एक छह सदस्यीय ओवरसाइट कमेटी गठित करी थी, जिसकी अध्यक्षता उत्कृष्ट मुक्केबाज श्रीमती मैरी कॉम ने करी थी। उन्होंने फरवरी के दौरान इन खिलाड़ियों की और अन्य लोगों की बात सुनी, जिन, जिस बातचीत के दौरान ये गंभीर आरोप लगाए गए। लेकिन अप्रैल 2023 में जब इस ओवरसाइट कमेटी ने स्पोर्ट्स मंत्रालय में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करी, रिपोर्ट पेश करी, सबमिट करी, तो उसमें उन्होंने ब्रजभूषण सिंह के खिलाफ उठे आरोपों पर मानो आंख मूंद ली, एक आपत्ति नहीं जताई और पुलिस कार्रवाई तक की कोई मांग नहीं की। और जैसा कि सर्वविदित है, कोई कार्रवाई ना होने पर, ओवरसाइट समिति से पूरी तरह से विश्वास हिल जाने पर खिलाड़ी sakshi malikkh, vinesh phogat, संगीता फोगट, bajrang punia जैसे खिलाड़ी वापस जंतर मंतर पर आकर मजबूर हुए कि वो फिर से प्रदर्शन करें अपनी जायज मांगों को लेकर। और उस दौरान उनको गालियां दी गई, उनके साथ हाथापाई की गई, उनको सड़कों पे घसीटा गया, उनके सीनों को रौंदा गया। और यहां तक कि जब उन्होंने थक हार कर अपने मेडल गंगा में बहाने की बात करी तो इस सरकार ने अपील नहीं करी कि ऐसा ना किया जाए। पर क्या अब चार्जशीट में संगीन आरोप आने के बाद, साक्ष्यों के आधार पर बनी इस चार्जशीट के बाद भी सरकार मौन रहेगी? क्या अभी भी प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोलेंगे? क्या अभी भी महिला बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी अपना मुंह तभी खोलेंगी जब राहुल गांधी के खिलाफ विश्व गलना रहेगा? क्या खेल मंत्री अनुराग गोली मारो ठाकुर तभी नारे लगाएंगे जब दिल्ली में दंगे कराए जाएंगे? इस चार्जशीट पर कोई कुछ नहीं बोलेगा। क्या अभी भी संरक्षण ब्रजभूषण शरण सिंह को दिया जाता रहेगा? क्योंकि असलियत यह है कि अगर जरा सा भी नैतिकता, रत्ती भर नैतिकता इस सरकार में, इस देश के प्रधानमंत्री में, इस देश के गृह मंत्री में, भाजपा के अध्यक्ष में होती तो संरक्षण बेटियों को मिलता, बेटियों के खिलाफ अपराध करने वाले आरोपी को नहीं। लेकिन यह देश भी देख रहा है और यह देश देख रहा है कि कैसे लगातार, नॉट वंस नॉट ट्वाइस, एक बार नहीं, दो बार नहीं, लगातार भारतीय जनता पार्टी नेताओं, सरकार और प्रधानमंत्री का संरक्षण आरोपी को मिलता है इस देश की बेटियों के विरुद्ध। तो इस मंच से हमारे प्रधानमंत्री से बहुत ही चंद कुछ सवाल हैं। हमारा पहला सवाल तो वही है जो ये सवाल पूरा देश सोच रहा है। महिला खिलाड़ियों के खिलाफ यौन शोषण के मामले पर प्रधानमंत्री चुप क्यों है? उन बेटियों के मामले पर जिनको उन्होंने अपने घर की बेटी कहा, उन खिलाड़ियों के मामले पर जिनके साथ उन्होंने फोटो खिंचवाने में मिनट भर भी देरी नहीं करी, प्रधानमंत्री इस पर मौन क्यों है? प्रधानमंत्री अपने चहेते सांसद बृजभूषण सिंह को पार्टी से कब निकाल फेंकेंगे, ये सवाल आज देश पूछ रहा है। आज देश पूछ रहा है कि भाजपा सांसद और कुश्ती संघ के जो अध्यक्ष हैं बृजभूषण सिंह, उनकी गिरफ्तारी कब होगी? क्यों इतनी छूट मिली हुई है उनको? और अंत में मोदी जी, आपकी सरकार बृजभूषण सिंह को संरक्षण देना कब बंद करेगी? Because यहां पर वस्तुतः स्थिति यह है कि यहां पर देश का विपक्ष आपसे सवाल नहीं पूछ रहा है। आपका टेस्ट, आपका परीक्षण इस समय देश की बेटियां करना चाहती हैं। क्या नैतिकता है जरा सी भी आप में, और आप क्या कीजिएगा? I will very briefly make the same statement in English. In a huge revelation that we all woke up to, and one that something that one has known about, the Delhi police has filed its charge sheet, and in its charge sheet, on the basis of evidence and allegations made by some of India's most decorated athletes, referees, coaches, and other vendors, they have filed serious charges of sexual misconduct, sexual harassment, molestation and stalking against BJP MP and also the Wrestling Federation chief Brij Bhushan Singh. The charge sheet invokes Section 506 criminal intimidation, Section 354 outraging modesty of a woman, Section 354 sexual harassment, 354D stalking. The police has of course asked the court to summon Brij Bhushan Singh for trial and has asked witnesses to be called in for questioning as well. According to this charge sheet, 108 people were investigated and questioned, 15 of whom, which includes India's most decorated athletes, referees, coaches, all corroborated the allegations that were made. It is, however, indeed very, very ironical that the charge sheet is based on exactly the same allegations that were raised before the oversight committee set up by the government. If you remember, in January 2023, the government set up a six-member oversight committee headed by Mary Kom. In February, players, athletes, coaches, referees were summoned by this committee. They made allegations of sexual, sexual exploitation, sexual harassment against the Wrestling Federation chief, against the BJP MP. But in April 2023, when the Oversight Committee submitted its report, it may have raised questions on the functioning of the federation, but kept absolutely quiet on allegations of sexual misconduct, sexual exploitation, did not raise any red flags and did not even recommend a police probe. And what followed, I think one knows, it was in April 2023 after the Oversight Committee had no, they had no faith in the Oversight Committee. They had no faith of an investigation. India's most decorated athletes returned to Jantar Mantar to carry on with their protest, asking for their rights, speaking against exploitation. And during this time, they were mercilessly beaten up, they were dragged, they were hurled abusers at, and when they decided to drown their medals in the river, the government did not even choose to make an appeal to them. And which is why I think the most important factors that come to question today is, will the government continue to remain quiet? Will the Women and Child Development Minister Smriti Irani only speak when she's spewing venom against Rahul Gandhi? Will she turn a blind eye to very grave charges being made in this charge sheet? Will Sports Minister Anurag Golimaro Thakur come out in the open and say a word of solidarity with the athletes? I also think the moral bankruptcy of this government, of the Prime Minister, of the Home Minister, of the BJP, its chief JP Nadda, is on test. Will Brijbhushan Singh continue to be the member of parliament for the BJP? And will the BJP not once, not twice, but repeatedly continue to offer political patronage, protection and support to the perpetrator of the crime here and not the women? And from this platform, we are only asking four questions of the Prime Minister. Why is Prime Minister Modi conspicuously silent on charges of sexual exploitation against one of his own members of parliament being leveled by decorated athletes who he called his own? When will the Prime Minister and the BJP President throw Brijbhushan Sharan Singh out of the Bharatiya Janata Party? When will the MP and the Wrestling Federation chief be arrested? And when will your government, Mr. Prime Minister, stop giving political patronage to perpetrators of crime against women? You and your government are on test here, not by India's opposition, but India's daughters. And you will have to respond.
तो सुना आपने इस वीडियो को। इस वीडियो को सुनने के बाद आपको पता लग गया होगा किस तरीके से बृजभूषण शरण सिंह फंसते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पर तमाम सवाल पूछे गए। एक समय ऐसा था जब बृजभूषण शरण सिंह को लेकर देश के प्रधानमंत्री चुप्पी नहीं तोड़ रहे थे, तमाम नेता चुप्पी नहीं तोड़ रहे थे, लेकिन दूसरा समय ऐसा आया जब अमित शाह ने रेसलर्स के साथ बैठक की, अनुराग ठाकुर ने बैठक की, लेकिन जब से बैठक हुई तब से प्रोटेस्ट खत्म हो गया। पुलिस का जो रवैया था वो भी आपने देखा। लेकिन अब देखना ये पड़ेगा कि बृजभूषण शरण सिंह पर जो सवाल दागे जा रहे हैं, क्या इसके पीछे सत्ताधारियों का हाथ है? क्योंकि सत्ताधारी यहाँ पर वोट बैंक के लिए, विशुद्ध राजनीति की दास्तान को बचाने के लिए लगातार लोकतांत्रिक मूल्यों का हनन कर रहे हैं। अब देखना ये पड़ेगा कि 18 जुलाई को क्या बृजभूषण शरण सिंह के हाथों में हथकड़ी दिखेगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए next9politicalbyte.